दोस्तों नमस्कार, जय हिंद। SPL health चैनल की ओर से आपका स्वागत और मैं capt chatar Singh। आज इस वीडियो में मैं आपको संतान उत्पत्ति के लिए रामबाण एक औषधि और बेटी चाहिए या बेटा, ये रहस्य भी इस नुस्खे के अंदर शामिल है। तो आप नवदंपति और आप संतानहीन और बाकी सब लोग इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखिए। और हमारी चैनल SPL health को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करके बेल आइटम को दबा दीजिए। तो आइए लीजिए, लेते हैं इससे एक रामबाण औषधि की जानकारी। जी हाँ दोस्तों, कोई टाइम वेस्ट नहीं, ये मेरे हाथ में है, ये है वो एक जड़ी। ये क्या है दोस्तों, एक ये जड़ी है और दूसरा ये है फल। जी हाँ दोस्तों, ये मेरे हाथ में आप कुछ फल देख रहे हैं, ये जड़ी है और ये फल है, यही एक नुस्खा है। अभी सवाल ये पैदा होता है कि ये जड़ी बूटी क्या है और ये फल क्या है। जी हाँ दोस्तों, हमारे संता सनातन धर्म के अंदर पीपल का बड़ा महत्व है और हमारे समाज के अंदर पीपल की खूब पूजा की जाती है और पीपल रात और दिन ऑक्सीजन यानी प्राणवायु हमें देता है। तो ये दोस्तों, ये पीपल की जटा है। जी हाँ दोस्तों, ये पीपल की जटा, जिसको दाढ़ी भी बोलते हैं और जटा भी बोलते हैं, ये पीपल की जटा है। और दूसरे जो ये फल है, ये पीपल के फल है। जी हाँ दोस्तों, ये पीपल के फल है। तो दोस्तों यही एक रामबाण नुस्खा है। तो मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूं कि पीपल के फल पीपल के ऊपर आपको कैसे दिखाई देते हैं और पीपल की दाढ़ी पीपल के ऊपर आपको कैसे दिखाई देती है। तो दोनों चीज आप प्रैक्टिकल ग्राउंड के ऊपर देखिए। तो दोस्तों आप प्रैक्टिकल ग्राउंड के ऊपर आप देख रहे हैं ये पीपल के फल। जी हाँ दोस्तों, आप देखिए ये पीपल के फल जो हरे हरे हैं वो आधे कच्चे आधे पक्के हैं और जो काले काले आपको नजर आ रहे हैं, जो गुलाबी रंग के हैं, वो पूरे पके हुए फल हैं। तो हमें औषधि के लिए पूरे पके हुए भी नहीं और पूरे कच्चे भी नहीं, जो पकने वाले हैं उन्हीं फलों का इस्तेमाल इसके अंदर होता है। आप आराम से देखिए।
तो दोस्तों आगे ये पीपल की दाढ़ी की बात करते हैं, पीपल की जटा की बात करते हैं। तो आप पीपल के ऊपर ये जो नर पीपल होता है, उस नर पीपल में आपको जो पुराना पीपल है, 30-40 साल पुराना पीपल है, उसमें आपको ये जटा मिल जाएगी। तो आपने पीपल के ऊपर ये देख लिया। अभी इस नुस्खे को तैयार करने के लिए इसका एक अनुपात तीन, जी हाँ दोस्तों, एक अनुपात जड़ और तीन में ये फल चाहिए। अगर ये 100 ग्राम आप जड़ लाए हैं तो 300 ग्राम फल चाहिए। अगर आपको 10 ग्राम जड़ मिली है तो 30 ग्राम आपको ये फल चाहिए। इनको ला करके साफ करके और छाया में सूखा करके और सूखने के बाद हमाम दस्ते में डाल के और कूट छान करके आप पाउडर तैयार कर लीजिए, बस आपकी औषधि तैयार है। अभी दोस्तों इसका इस्तेमाल कैसे करना है, रजस्वला के पांचवें दिन से 4 से 5 ग्राम इस पाउडर को अपनी देसी गाय के साथ लेना है। भारतीय गाय के दूध के साथ में सुबह भूखे पेट और शाम को सोते टाइम पर ये पाउडर 4 से 5 ग्राम की मात्रा में लेना है। जी हाँ दोस्तों, अभी सवाल ये होता है कि बेटी और बेटे का रहस्य ये है कि अगर आपको बेटी चाहिए तो जो भारतीय गाय, जो बछिया की मां है, जो बाछड़ी की मां है, उसके दूध के साथ लेना है। और अगर आपको बेटा चाहिए तो बछड़े की मां, जो बछड़े की मां गाय है, उसके दूध के साथ में इसको लेना है। जी हाँ दोस्तों, हमारे कई आयुर्वेद शास्त्रों के अंदर इसका वर्णन है और हमारे श्रद्धेय श्री पतंजलि योगपीठ के आयुर्वेद के सीईओ श्रद्धेय श्री बालकृष्ण जी महाराज का दिया हुआ ये रामबाण नुस्खा है। और महाराज रामकृष्ण जी के मुताबिक अगर भगवान ने चाहा तो आपको गर्भधारण अवश्य हो जाएगा। तो आज के वीडियो में यही, और अगर हमारी चैनल SPL HEALTH को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लें। आने वाले वीडियो में फिर मिलेंगे, जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।